हेलो वेलकम आज हम पढ़ेंगे PHYSICAL FEATURES OF INDIA, भारत की भौतिक विशेषताएं, जिसमें हम देखेंगे कि भारत में अलग अलग तरह के लैंडफॉर्म्स हैं, जिसके जिसमें हमारे पास माउंटेन्स हैं, साथ में हमारे पास प्लेन्स हैं, साथ में प्लेटूज हैं, डेजर्ट हैं, कोस्टल और साथ में हमारे पास आइलैंड है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे माउंटेन्स की बा, बारे में। तो सबसे पहले अगर हम देख लें तो इंडिया में जो जो अलग अलग फिजिकल फीचर हैं अलग अलग जगह पे सिचुएटेड हैं। अगर हम हिमालयन माउंटेन्स की बात करें तो ये नॉर्थ वेस्ट से होते हुए नॉर्थ ईस्ट तक फैले हुए हैं। और अगर हम उसके बाद हमारे प्लेन्स की बात करें तो ये हमारे पास पंजाब से होते हुए मोस्ट ऑफ प्लेन्स हमारे पास यहाँ पे पाकिस्तान में है, उसके बाद हमारे पास पंजाब में है, उत्तर प्रदेश में है और ये हमारे पास ब्रह्मपुत्र वैली असम तक फैले हुए हैं। अगर हम प्लेटूज़ की बात करें तो प्लेटूज़ हमारे पास अलग अलग तरह के प्लेटूज़ हैं जिन्हें हम पेनिनसुलर इंडियन प्लेटू भी कहते हैं। तो ये हमारे पास यहाँ पे वेस्टर्न घाट है, ईस्टर्न घाट है, डेक्कन प्लेटू है, छोटा नागपुर प्लेटू है और अन्य अलग अलग तरह के प्लेटूज़ हैं। अगर हम उसके बाद बात करें डेजर्ट की, डेजर्ट्स की, डेजर्ट्स हमारे पास थार डेजर्ट है जो हमारे पास राजस्थान में फैला हुआ है। तो यहाँ पे हमारा आ गया थार डेजर्ट जो राजस्थान में है। तो उसके बाद अगर हम कोस्टल प्लेन्स की बात करें, वो कोस्टल प्लेन वो वाले प्लेन्स होते हैं जो जिनकी साइड्स सी को फेस करती है, तो वो हमारे पास जो कोस्टल प्लेन्स हैं उनकी हम बात करते हैं तो ये गुजरात से होते हुए हमारे पास वेस्ट बंगाल तक फैले हुए हैं। तो आइलैंड की बात करें, हमारे पास दो तरह के आइलैंड ग्रुप हैं जिन जिनमें हमारे पास लक्षद्वीप है और साथ में हमारे पास अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है। तो अगर हम हिमालयन माउंटेन्स की बात करें तो ये हमारे नॉर्थ वेस्ट पामीर से होते, पामीर नॉर्थ से होते हुए नॉर्थ ईस्ट तक फैले हुए हैं। तो जिनमें हम अलग अलग तीन कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। अगर हम इनकी लेंथ की बात करें तो इनकी जो लेंथ है वो 2400 किलोमीटर है और अगर हम इनकी विड्थ की बात करें, चौड़ाई की बात करें तो वो लगभग 400 किलोमीटर है। तो हम हिमालयन माउंटेन्स को थ्री कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। सबसे पहली कैटेगरी होती है जो सबसे अंदर वाले माउंटेन्स हैं, सबसे पहले वाले माउंटेन्स हैं उन्हें हम इनर मोस्ट माउंटेन कहते हैं और उसके बाद जो माउंटेन्स हैं वो उन्हें हम लेसर माउंटेन कहते हैं और जो सबसे बाहर वाले माउंटेन्स हैं उन्हें हम शिवालिक रेंज कहते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो सबसे पहले वाले जो माउंटेन्स रेंज है वो हमारे पास इनर मोस्ट माउंटेन रेंज है, उसके बाद हमारे पास लेसर माउंटेन शुरू हो जाते हैं और सबसे उनके बाद उनके बाद हमारे पास शिवालिक रेंज शुरू हो जाते हैं जो हमारे पास नॉर्थ ईस्ट तक एक्सटेंडेड हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें हिमालयन माउंटेन्स की तो ये बने कैसे थे? आज से 25 करोड़ साल पहले, आज हम आज के कॉन्टिनेंट देखें तो हमें अलग अलग से कॉन्टिनेंट मिलते हैं, अगर 25 करोड़ साल पहले एक ही कॉन्टिनेंट हुआ करता था जिसे हम पेंजिया कहते थे। जब ये पेंजिया डिवाइड होता है, ये पेंजिया है, पेंजिया जब डिवाइड होता है कॉन्टिनेंट ड्रिफ्ट की वजह से ये जो कॉन्टिनेंट होते हैं अलग अलग चलते हैं, तो हमारे पास दो मेन कॉन्टिनेंट बनते हैं जिसके जिसमें हमारे पास यूरेशिया और गोंडवाना लैंड बनता है और बीच में जो सी था वो टेथिस सी था।
तो जब ये फर्दर इन जो जो कॉन्टिनेंट है ड्रिफ्ट करने के बाद हमारे पास अलग अलग से कॉन्टिनेंट मिल, मिल जाते हैं हमें, जिसमें हमारे पास North America, South America, Africa और अंटार्कटिका और यूरेशिया कॉन्टिनेंट, यूरेशिया और ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट मिल जाता है। तो जब हमारा अफ्रीका कॉन्टिनेंट से इंडिया सब कॉन्टिनेंट अलग होकर यूरेशियन कॉन्टिनेंट की प्लेट के साथ समर्ज करता है तो हमारे पास ग्रेट हिमालयन माउंटेन्स बन जाते हैं। तो जिस तरह से हम देख सकते हैं, अगर हमारे पास दो कॉन्टिनेंट है, जब ये कॉन्टिनेंट मूव किया, जब अफ्रीका से एक भाग हमारा कॉन्टिनेंट का इंडियन सब कॉन्टिनेंट का टूट के जब एशियन कॉन्टिनेंट के साथ मिला तो उनके बीच में कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है। जब भी दो कॉन्टिनेंटल जब प्लेट एक दूसरे की तरफ चलती हैं तो उनके बीच में जब एक दूसरे का टकराती हैं तो बीच में माउंटेन्स बनते हैं। तो इन माउंटेन्स को हम फोल्ड माउंटेन कहते हैं। तो इसलिए हम ग्रेटर हिमालयन माउंटेन्स को जंग फोल्ड माउंटेन्स कहते हैं। तो जैसे हमने देखा कि ग्रेटर हिमालयन माउंटेन्स में सो जो सबसे इनर मोस्ट माउंटेन है और जो सबसे लॉफ्टिएस्ट मीन सबसे ऊंचे माउंटेन्स हैं उन्हें हम इनर मोस्ट माउंटेन कहते हैं या इनर माउंटेन कहते हैं। उसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट अगले उनके उनसे आगे आ जाते हैं तो उन्हें हम लेसर माउंटेन कहते हैं, और जो सबसे नी, नी, नीचे आ जाते हैं उन्हें हम शिवालिक रेंज कहते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये जो इनर मोस्ट माउंटेन्स हैं इन इनमें अलग अलग तरह की पीक्स हैं। तो जिसके जिसमें हमारे पास माउंट एवरेस्ट है, माउंट एवरेस्ट को हम नंबर यहाँ पे वन दे देते हैं। तो नंबर वन हमारे पास नेपाल में है। तो नंबर टू है हमारे पास, अगर देखें तो ये Kanchenjunga है। Kanchenjunga हम देखें तो सिक्किम और नेपाल की बाउंड्री के बीच में है, तो इसको हम नंबर टू दे देते हैं। तो थर्ड नंबर पे है हमारा Makalu Dhaulagiri धौलगिरी। अगर हम मोकलू धौलगिरी की बात करें तो ये हमारे पास ये भी नेपाल में है, इसको हम नंबर थ्री देते दे देते हैं। तो नंगा पर्वत की अगर बात करें तो नंबर नंगा पर्वत आ गया हमारे पास नंबर फोर पे, जहाँ पे लद्दाख में जंस्कर रेंज है, जंस्कर रेंज जब एक्सटेंड होती है पाकिस्तान जब जा, जाती है तो यहाँ पे माउंटेन्स रेंज है जिसे हम नंगा पर्वत कहते हैं। Annapurna Annapurna नंबर पाँच पे आ गया, ये भी हमारा पास नेपाल में ही सिचुएटेड है। अगर हम नंबर सिक्स की बात करें, Nanda Devi, Nanda Devi हमारे उत्तराखंड में है, तो यहाँ पे आ गया आपका नंबर सिक्स। उसके बाद हम Kamet की बात करें तो Kamet भी हमारा उत्तराखंड में है, यह आ गया हमारे पास नंबर सेवन। अच्छा, उसके बाद हमारे पास आता है Namcha Barwa. Namcha Barwa की अगर हम बात करें तो ये अरुणाचल प्रदेश में है, यहाँ पे आ गया हमारे पास नंबर हमारे पास सेवन हो गया था, अब हमारे पास नंबर यहाँ पे आ गया एट। और नंबर नाइन की बात करें तो Gurla Mandhata, ये भी हमारे पास नेपाल में ही है, तो नंबर ये आ गया हमारे पास नाइन। तो ये लॉफ्टिएस्ट माउंटेन है ग्रेटर हिमालयंस के, या हम कह सकते हैं इनर हिमालयंस के। तो इनर हिमालयंस जो है रेंजेस हैं, ये कंटिन्यू रेंजेस हैं और सबसे लॉफ्टिएस्ट रेंज है, इनकी जो हाइट है वो सबसे ज़्यादा ऊंची है। तो इनकी जो एवरेज हाइट है वो हमारे पास six thousand metre above the sea level है। तो उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास लेसर हिमालयस आ जाते हैं। लेसर हिमालयस में हम देखें तो ये हिमाद्री जहाँ हम जो इनर मोस्ट माउंटेन के आगे आते हैं तो उन्हें हम लेसर माउंटेन्स कहते हैं, जहाँ हम इनको हिमाचल्स भी कहते हैं। अगर इनकी हाइट की बात करें तो वो 3700 मीटर से लेकर 4500 मीटर तक है। और अगर इनकी चौड़ाई की बात करें तो वो हमारे पास 50 किलोमीटर है। तो अगर हम इन, इनमें अलग अलग तरह की इंपॉर्टेंट रिजेस हैं जिनमें हमारे पास पीर पंजाल रेंज है और जो, जो इन, इस माउंटेन की सबसे लॉन्गेस्ट रेंज है हमारे पास धौलाधार रेंज है और साथ में हमारे पास महाभारत रेंज है। तो ये ये माउंटेन्स हैं, अगर इनको हम एवरेज लेंथ देखें तो ये हमारे पास नॉर्थ वेस्ट से लेकर नॉर्थ ईस्ट तक फैले हुए हैं, जिनकी जो लेंथ है वो two thousand four hundred kilometre है और इनकी जो मैक्सिमम विड्थ है, चौड़ाई है, वो हमारे पास फोर हंड्रेड किलोमीटर है। तो उसके बाद हम अगर हम बात करें पीर पंजाल रेंज की, तो ये जो पीर पंजाल रेंज है ये कश्मीर में है, साउथ कश्मीर में है। और उसके बाद अगर हम बात करें धौलाधार रेंज की और महाभारत रेंज की, तो ये धौलाधार रेंज हिमाचल प्रदेश में है और जो महाभारत रेंज है ये भी हमारी हिमाचल प्रदेश में है। तो इन, इनके बीच में अलग अलग सी वैलीज हैं। वैलीज वो होती हैं जो माउंटेन्स के बीच में जो प्लेन एरिया होता है उसे हम वैलीज कहते हैं। तो ये अलग अलग इनमें, इन माउंटेन्स में वैली है, जिसमें हमारे पास कश्मीर वैली है और साथ में हमारे पास हिमाचल में अलग अलग वैली हैं जिनका नाम कुल्लू वैली और कांगड़ा वैली है। तो कुल्लू और कांगड़ा वैली भी हमारी हिमाचल प्रदेश में है। तो उसके आगे हम अगर बात करें तो जो सबसे आउटर मोस्ट हिमालयंस है उसे हम शिवालिक माउंटेन्स कहते हैं, जो नॉर्थ ईस्ट से होते हुए नॉर्थ वेस्ट तक, अरुणाचल प्रदेश से होते हुए त्रिपुरा तक फैले हुए हैं। तो इन हम माउंटेन्स को अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास अगर हम इनकी हाइट की बात करें तो इनकी हाइट सबसे कम है। तीनों टाइप के माउंटेन्स जो हमने दो टाइप के पहले पढ़े उनसे इनकी हाइट सबसे कम है। इनकी हाइट 900 मीटर से लेके 1100 मीटर तक है। और इनकी अगर चौड़ाई की बात करें तो इनकी चौड़ाई जो है वो 10 से 15 किलोमीटर है। तो इनके बीच में भी अलग अलग तरह से की वैली हैं, जिन वैलीज़ को हम डून्स कहते हैं, जिसमें देहरादून, कोटली दून और साथ में पाटली दून, ये इनकी वैलीज हैं। तो इनको हम अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, इंडस से लेके सतलुज तक। यहाँ पे इंडस है और यहाँ पे सतलुज है। तो ये जो माउंटेन्स है इन्हें हम कश्मीर माउंटेन, पंजाब माउंटेन भी कहते हैं। तो जहाँ हम इनको हिमाचल माउंटेन भी कहते हैं। उसके बाद हमारे पास शुरू हो जाते हैं जो माउंटेन्स इंडस वैली से आगे अगर सतलुज तक से आगे काली रिवर तक देखें तो उन्हें हम कुमाऊँ वैली कहते हैं। तो यहाँ तक था हमारे पास इंडस रिवर थी और इंडस रिवर से हमारे पास सतलुज। तो सतलुज तक इनको हमने पंजाब माउंटेन कहा, जहाँ हमने इनको कश्मीर माउंटेन्स कहा। तो कश्मीर माउंटेन से अगर हम आगे चले जाएँ तो हमारे पास कुमाऊँ माउंटेन्स मिल जाते हैं। तो कुमाऊँ माउंटेन्स कहाँ तक हैं? काली वैली से लेके ये एक्सटेंड होते हैं और काली वैली से अगर हम आगे इनको लेके जाएँ तो ये हमारे पास सतलुज से लेके काली रिवर तक फैले हुए हैं। तो यहाँ पे सतलुज रिवर है और यहाँ पे हमारी काली रिवर है। तो अगर हम काली रिवर से फर्दर एक्सटेंड करें तो इनको हम नेपाल हिल्स कहते हैं, जहाँ हमने इनको नेपाल माउंटेन्स कहते हैं, जो हमारे काली वैली से लेके सतलुज काली वैली से लेके तीस्ता रिवर तक फैले हुए हैं। काली रिवर से लेके तीस्ता रिवर तक इनको हम हिमालयंस माउंटेन्स हिमालय नेपाल हिमालयस कहते हैं, क्योंकि ये नेपाल की सीमा को भारत की सीमा से अलग करते हैं। तो यहाँ पे है हमारी तीस्ता रिवर। अगर हम फिर से तीस्ता रिवर से अगर हम आगे चले जाते हैं तो तीस्ता रिवर से लेके यहाँ तक है हमारे पास दिहांग रिवर। तो दिहांग रिवर तक इनको हम ब्रह्मपुत्रा हिल्स भी कहते हैं। तो यहाँ से आप, जहाँ हम इनको असम हिल भी कहते हैं, हिमालयस भी कहते हैं। तो हम यहाँ से देख सकते हैं जो तीस्ता है, तीस्ता से लेके दिहांग रिवर तक इनको हम असम हिमालयस कहते हैं। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, ये है हमारे पास, यहाँ से हमारे पास तीस्ता रिवर है और तीस्ता से लेके हम अगर दिहांग रिवर तक चले जाएं तो इनको हम असम हिमालयस कहेंगे। अगर हम दिहांग रिवर से भी आगे चले जाते हैं तो ये हमेशा यू टर्न लेते हैं और यू टर्न लेने के बाद ये त्रिपुरा तक एक्सटेंड हम करते हैं इनको। तो इनका नाम पूर्वांचल है। तो पूर्वांचल में भी अलग अलग सी पीकें हैं। तो ये हमारे पास थे शिवालिक रेंज। तो शिवालिक रेंज में हमारे पास पूर्वांचल इन्हें कहते हैं, जहाँ हम इनको ईस्टर्न माउंटेन्स या ईस्टर्न हिल भी कहते हैं। तो इनमें अलग अलग तरह के हिल्स हैं, जिसमें हमारे पास कुछ main important hills Patkai hills, Naga hills और मणिपुर हिल्स और मिजो हिल्स हैं। तो ये था आज के माउंटेन्स। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे plains and plateaus. Thank you.